एक, नववर्ष के मौके पर पूरी तरह यूरोपीय संघ में शामिल हुआ क्रोएशिया, यूरो को अपने करेंसी के रूप में अपनाया। दो, भारत ने एक वर्ष के लिए बयालीस सदस्यीय वासेनार व्यवस्था की अध्यक्षता ग्रहण की। तीन, लूला डा सिल्वा ब्राज़ील के उनतालीसवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली, गेराल्डो अल्कमिन बने उपराष्ट्रपति। चार, बीसीसीआई ने भारतीय क्रिकेट टीम में चयन मानदंड के लिए यो-यो टेस्ट और डेक्सा स्कैन फिर से लागू किया। पाँच, हॉकी मध्य प्रदेश ने ओडिशा को छह माइनस पाँच से हराकर खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 मेन्स अंडर माइनस अठारह का खिताब जीता। छह, सीआरपीएफ प्रमुख सुजॉय लाल थाउसेन ने संभाला बीएसएफ का अतिरिक्त प्रभार, पंकज सिंह हुए रिटायर। सात, एयर मार्शल पंकज मोहन सिन्हा ने भारतीय वायुसेना के पश्चिमी वायु कमान डब्ल्यूएसी की कमान संभाली। आठ, अजय कुमार श्रीवास्तव को इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में पदोन्नत किया गया। नौ, भारत के प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज बीएसई ने सुंदररमन राममूर्ति को अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया। दस, दिनेश कुमार शुक्ला ने तीन साल के लिए परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड एईआरबी के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला। ग्यारह, केंद्रीय मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने अनिल कुमार लाहोटी को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ नियुक्त किया। बारह, छह सौ साल में इस्तीफा देने वाले पहले पोप बेनेडिक्ट सोलहवें का पचानवे वर्ष की आयु में निधन। तेरह, भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष आईवाईएम 2023 की शुरुआत की।